Hello children, welcome to CBSE online audio video lessons. Myself Suman Gupta, your Hindi teacher from Seth Vidya Mandir English High School, CBSE Vasai. बच्चों, हिंदी ग्रामर पाठ बारह अविकारी शब्द, जिसके अंतर्गत हमने अविकारी के दो भेद, क्रिया विशेषण और संबंध बोधक पढ़े पिछले भाग में। इसके बाद जो तीसरा भेद है अविकारी का, वो है समुच्चय बोधक, जिसे कंजक्शन भी कहा जाता है। बच्चों, समुच्चय का अर्थ होता है जोड़ने वाला। यहाँ पर देखिए चित्र दिखाया गया है और कुछ बातचीत बताई गई है, समझते हैं उसको पढ़कर। समुच्चय बोधक क्या होता है? तुम्हें बाजार जाना है या पार्क में जाना है? मैं और माधव खेलने जा रहे हैं। इन वाक्यों में बच्चों या जो नीले रंग से लिखा गया है तथा और, ये शब्द दो शब्दों और दो वाक्यों को मिला रहे हैं या जोड़ रहे हैं। ये शब्द समुच्चय बोधक हैं। समुच्चय बोधक को योजक भी कहते हैं। यहाँ देखिए उदाहरण में, तुम्हें बाजार जाना है या पार्क में जाना है। यहाँ दो वाक्य हैं बच्चों, तुम्हें बाजार जाना है और पार्क में जाना है। दोनों वाक्यों को या से जोड़ा गया है। या क्या है यहाँ? समुच्चय बोधक या कंजक्शन। इसी तरह से दूसरे उदाहरण में मैं और माधव, यहाँ दो शब्दों को और लगाकर जोड़ा गया है। मैं और माधव खेलने जा रहे हैं। इस प्रकार दो शब्दों, दो वाक्यांशों, वाक्यांशों मतलब वाक्य के अंश या वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक अथवा योजक भी कहते हैं। बच्चों, कुछ अन्य समुच्चय बोधक शब्द जैसे लेकिन, परंतु, किंतु, यद्यपि, तथापि, क्योंकि, कि, ताकि, जो कि, मगर, एवं, तथा, बल्कि, पर, तो, अन्यथा, अथवा आदि। इसके कुछ उदाहरण हैं। कोई कहानी अथवा कविता लिखिए। यहाँ दो शब्दों को जोड़ा गया है अथवा लगाकर। अथवा क्या है? समुच्चय बोधक शब्द है। कहानी और कविता शब्द को जोड़ रहा है। पुलिस चोर के पीछे भागी परंतु उसे पकड़ ना सकी। यहाँ पर दो वाक्यों को जोड़ा जा रहा है परंतु लगाकर, तो परंतु क्या है यहाँ पर? समुच्चय बोधक शब्द है। तेज चलो ताकि गाड़ी पकड़ सको, तेज चलो गाड़ी पकड़ सको, दो वाक्यांश को जोड़ा गया है ताकि लगाकर, ताकि क्या है यहाँ? समुच्चय बोधक शब्द। और उदाहरण हो सकते हैं इसके, जैसे सुरेखा और विनीता दोनों सखियां हैं। यहाँ पर सुरेखा और विनीता दो शब्दों को और लगाकर जोड़ा गया है।
इसी तरह से वह पास हो गया, किंतु उसे कम अंक मिले। यहाँ पर दो वाक्यों को जोड़ा गया है, वह पास हो गया, उसे कम अंक मिले, किंतु लगाकर, किंतु समुच्चय बोधक शब्द। तो बच्चों, समुच्चय बोधक मतलब जोड़ने वाला, दो वाक्यों, दो वाक्यांशों, दो शब्दों को। इसको एक बार और दोहरा लेते हैं बच्चों। दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक कहते हैं। समुच्चय बोधक को योजक भी कहते हैं। बच्चों, इसको आप पढ़ेंगे, समझेंगे और इसका अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।